पारशिवनी शहर के पास के तालाब में टूटी फूटी नाव में दो युवक बैठकर तालाब में गए। उसी दरमियान नाव पलटने से दोनों ही युवक पानी में डूब गए और उनकी मृत्यु हुई है। ये घटना पारशिवनी स्थित बरेजा पंच कमेटी के छोटे तालाब के पास घटित हुई है।
घटना में मृत युवकों का नाम भवानी नेमीचंद जांगिड़ और पंकज जांगिड़, चंदन नगर, महेश कॉलोनी, हनुमान नगर, nagpur निवासी होने का पता चला है। दोपहर चार बजे के आसपास बरेजा पंच कमेटी के छोटा तालाब की रखवाली करने वाले युवक को घटनास्थल पर M H thirty one B H five zero nine seven number की मोटरसाइकिल तालाब किनारे खड़ी दिखी। साथ ही तालाब किनारे दोनों जूते, कपड़े, मोबाइल, हैंडसेट, हेलमेट दिखाई दिए। वहीं तालाब किनारे मछुआरों की रखी नाव भी नदारद दिखी। तालाब रखवालदार ने इस घटना की जानकारी तुरंत पार्षद दीपक शिवरकर को दी। दीपक शिवरकर ने घटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवाने को दी। घटना की जानकारी मिलते ही राहुल सोनवाने ने अपने दल बल के साथ घटनास्थल पहुंचे। पारशिवनी तहसीलदार प्रशांत सागड़े को घटना की जानकारी मिलते ही तहसीलदार खुद मौका स्थल पर पहुंचकर घटना का जायजा लिया। मछुआरों की सहायता से तालाब के पानी में खोजबीन करने पर मछुआरों को एक शव दिखाई दिया। दूसरा शव भी तालाब के पानी के अंदर से मछुआरों की सहायता से शाम छह बजे पानी के बाहर निकाला गया। खुद थानेदार ने शव को पानी के बाहर निकालने में मछुआरों की सहायता की। यह घटना दोपहर करीब बारह से दो बजे के आसपास होने का अंदेशा जताया जा रहा है। घटना की जगह तालाब किनारे मछुआरों की टूटी फूटी नाव रखी थी। इन युवकों ने नाव को खींचते हुए तालाब में ले गए और उस पर सवार होकर जाने लगे। तभी तालाब के गहरे पानी में जाते नाव पलटने से दोनों युवक तालाब के गहरे पानी में डूब जाने से उनकी मृत्यु होने का अंदेशा जताया जा रहा है। घटना की जानकारी शहर में फैलते ही घटनास्थल पर लोगों का भारी जमावड़ा दिखाई दे रहा था। इस घटना की आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। पारशिवनी से BCN NEWS के लिए संवाददाता रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।